दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग शिशुओं और बच्चों को कई बीमारियों में दी जाने वाली दवा pacimol mf 250 oral suspension के बारे में पूरा डिटेल्स जानेंगे। जैसे ये कौन सी कंपनी की दवा है, इसके composition क्या है, इसके फ़ायदे और साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, ये दवा बच्चों के शरीर पर कैसे काम करती है, इसके इस्तेमाल करने के तरीके और डोजेज क्या हैं और इसका प्राइस कितना है। तो दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखें ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और अगर आप लोग मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसे नॉलेजेबल वीडियोज हमेशा लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रणधीर, आप लोग का अपना YouTube channel medicine enquiry and health tips में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, pacimol mf oral suspension को इप्का लेबोरेटरीज लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके composition की बात करें तो इसके प्रत्येक पाँच एम एल कॉन्टेंट्स के साथ पैरासीटामोल 250 mg और मेफेनेमिक 100 mg होता है। अब हम लोग इसके फायदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, pacimol mf oral suspension का उपयोग बच्चों और शिशुओं के शरीर के तापमान को कम करने के लिए किया जाता है, यानी बच्चे के बुखार को ठीक करने के लिए दिया जाता है। इसके अलावा बच्चों के शरीर में होने वाले कई प्रकार के दर्द और सूजन से छुटकारा पाने के लिए भी इस सिरप को दिया जाता है। जैसे दोस्तों, बच्चे को माइग्रेन है, सिर में दर्द है, पीठ का दर्द है, दांतों का दर्द है और मांसपेशियों का हल्का या फिर मीडियम दर्द है, तो ऐसी बीमारी को ठीक करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए इस सिरप को दिया जाता है। दोस्तों, जनरली शरीर में बुखार होने पर दर्द भी होने लगता है, तब ऐसी स्थिति का इलाज करने के लिए pacimol mf syrup का इस्तेमाल किया जाता है। इस सिरप में पैरासीटामोल और मेफेनामिक होता है, जो बच्चों में बुखार, दर्द, सूजन और लालिमा पैदा करने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकता है और जैसे ही ये रुकते हैं बच्चों में सुधार आना शुरू हो जाता है। दोस्तों, इस दवा के साथ डॉक्टर बच्चे की बीमारी की स्थिति को देखते हुए एंटीबायोटिक्स की दवा भी दे सकते हैं। अब हम लोग इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके कुछ नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट हैं जो ना के बराबर देखे गए हैं, वो है खट्टी डकार, उल्टी, जी मिचलाना और दस्त होना। हाँ, लेकिन एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि बच्चे की बीमारी में सुधार हो जाए तब इस दवा का इस्तेमाल करना बंद कर दे, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा इस दवा का यूज करना बच्चे के लीवर और किडनी को नुकसान पहुंचा सकता है। अब हम लोग इसके इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेज के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके डोज तो डॉक्टर ही डिसाइड करते हैं और ये बच्चे के उम्र, वजन और उसकी बीमारी की कंडीशन पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर इसके जनरल डोज की बात करें तो इसे सुबह और शाम दोनों टाइम बच्चे को कुछ खिलाने या फिर दूध पिलाने के साथ या उसके बाद में अगर जीरो से एक साल तक की उम्र का बच्चा है तो उसे एक से तीन एम एल के बीच, और अगर एक साल से दो साल तक की उम्र का बच्चा है तो उसे दो से चार एम एल के बीच ड्रॉपर या फिर मेजरिंग ढक्कन की सहायता से माप कर पिलाना है। दवा को पिलाने से पहले हमेशा दवा के बोतल को अच्छे से सेक करना है, यानी अच्छे से हिलाना है। बच्चे की तबीयत के अनुसार आप बच्चे को छः घंटा के अंतराल में दवा दे सकते हैं। और अब हम लोग pacimol mf 250 ओरल suspension के प्राइस के बारे में जानते हैं तो इसका प्राइस अड़सठ रुपया पर साठ एम एल है। ये सिरप आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम उसका टाइम टू टाइम ज़रूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।